Hello friends, mscoder में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो का हमारा टॉपिक है first and follow. आज की इस वीडियो में हम जानेंगे first and follow क्या होता है और किस तरह से हम इसको फाइंड आउट करते हैं। First and follow को फाइंड आउट करने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि टर्मिनल्स एंड नॉन टर्मिनल्स क्या होता है, क्योंकि अगर हमारे पास टर्मिनल्स है और नॉन टर्मिनल नहीं है, we can not find out first and follow. इसी तरह से अगर हमारे पास नॉन टर्मिनल है और टर्मिनल नहीं है तब भी हम first and follow को फाइंड आउट नहीं कर सकते। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि terminals and non non terminals क्या होता है। तो देखिए, हम पहले जानते हैं कि टर्मिनल्स किसको कहते हैं। जैसे हमें यहाँ पर कोई वेरिएबल दिया हुआ है, इससे जो स्ट्रिंग डेराइव्ड होती है, इससे जो भी स्ट्रिंग यहाँ पर डेराइव होगी उसको बोलेंगे हम टर्मिनल। यानी कि यहाँ पर लेफ्ट साइड में जो भी हमें स्ट्रिंग इस वेरिएबल से मिलेगी उसको बोलेंगे हम टर्मिनल्स। टर्मिनल्स में क्या क्या होंगे, किस तरह से हम उसकी पहचान कर सकते हैं। जितने भी स्मॉल लेटर्स होंगे वे सब क्या होंगे, वे सब टर्मिनल्स होंगे। और जितने भी अर्थमेटिक ऑपरेटर्स होंगे जैसे plus, multiplication, division and minus, इस तरह के जितने भी अर्थमेटिक ऑपरेटर्स होंगे वे सब क्या होंगे, टर्मिनल्स होंगे। इसी तरह से commas, open and closing bracket, curly bracket, ये इस तरह के जितने भी सिंबल्स होंगे वे भी सब क्या होंगे, टर्मिनल्स होंगे। अब नॉन टर्मिनल क्यों किसको कहते हैं, यहाँ पर जो लेफ्ट साइड में ये जो कैपिटल में आपको एस दिखाई दे रहा है इसको बोलते हैं हम non terminal. Means left side में जितने भी आपको यहाँ पर सिंबल दिखाई देंगे, जितने भी लेटर दिखाई देंगे वो सब क्या होंगे, नॉन टर्मिनल। और नॉन टर्मिनल जो होते हैं हमेशा कैपिटल में आते हैं। जिस तरह से यहाँ पर देखिए एस ए एंड बी, तो यहाँ पर आप देख के ही पता लगा सकते हो कि यहाँ पर टर्मिनल कौन कौन से हैं और नॉन टर्मिनल कौन से हैं। एक तो यहाँ पर जो लेफ्ट साइड में होगा वो हमेशा क्या होगा, नॉन टर्मिनल होगा, और लेफ्ट साइड में जो स्मॉल में होगा वो हमारा टर्मिनल होगा। और यहाँ पर ये जो बी है ये क्या है, कैपिटल में है, इसका मतलब ये क्या है, नॉन टर्मिनल। तो नॉन टर्मिनल हमेशा कैपिटल में होगा यानी कि अपर केस में होगा, और जो टर्मिनल्स होंगे वो लोअर केस में होगा या फिर कोई सिंबल होगा या फिर कोई ऑपरेटर होगा। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि टर्मिनल्स एंड नॉन टर्मिनल्स क्या होता है। अब हम first की डेफिनेशन को समझते हैं। पहले first की डेफिनेशन को समझेंगे और एक एग्जाम्पल लेकर उस डेफिनेशन को समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक एग्जाम्पल हमने डेफिनेशन लिखी हुई है, first for a grammar symbol X is the set of terminals that begin the strings derivable from X. मतलब यहाँ पर किसी भी सिंबल के लिए यहाँ पर जो कोई first हमें फाइंड आउट करना है वो हमेशा क्या होगा, नॉन टर्मिनल के लिए फाइंड आउट करना होता है। हमें एक नॉन टर्मिनल दिया हुआ होगा और उसके लिए हमें क्या फाइंड आउट करना होगा, first फाइंड आउट करना होगा। और जो first होगा वो क्या होगा, सेट ऑफ टर्मिनल्स।
मतलब यहाँ पर जो इस सेट होगा इसके अंदर जो एलिमेंट्स होंगे वे सारे क्या होंगे, टर्मिनल्स होंगे। टर्मिनल्स में मीन्स सारे या तो लोअर केस में होंगे, कोई ऑपरेटर होगा या फिर कोई सिंबल होगा। तो सारे यहाँ पर हमें ब्रैकेट के अंदर, सेट के अंदर जितने भी एलिमेंट्स लेने हैं वो सारे टर्मिनल्स होंगे। That begin the strings derivable from X, जो क्या होगा, स्ट्रिंग को स्टार्ट करता होगा, यानी कि स्ट्रिंग का जो स्टार्टिंग एलिमेंट होगा वही first होगा। जैसे हमने यहाँ पर देखे एक एग्जाम्पल लिया हुआ है, A tends to A B E H and इसको बोलते हैं हम एप्सिलॉन। तो यहाँ पर देखिए ए और बी, ए और बी का मतलब क्या है कि ये जो ए और बी स्ट्रिंग है ये डिराइव्ड हो रही है ए से। ए कितनी स्ट्रिंग यहाँ पर जनरेट कर रहा है, एक तो ये है, एक तो ए और बी है, एक ई एच है और एक एप्सिलॉन है। इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, A A B A E H and A epsilon. तो हम इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं। अब हमें देखिए इसका फाइंड आउट, अगर हमें first फाइंड आउट करना हो तो कैसे फाइंड आउट करेंगे। जो ये ए है ये कौन सी स्ट्रिंग को जनरेट कर रहा है, ए बी को। तो इसका जो यहाँ पर ये जो first वाला एलिमेंट है यही क्या होगा, ए का first होगा। तो यहाँ पर अगर हमें ए का first and first find out करना है तो हम यहाँ पर इस ब्रैकेट के अंदर हम ए लिख सकते हैं। और एक बात हमेशा याद रखिएगा कि इस ब्रैकेट के अंदर हमेशा टर्मिनल्स आएंगे, नॉन टर्मिनल्स नहीं आएंगे। और अगर हमें इसका A find first find out करना हो तो यहाँ पर देखिए इस स्ट्रिंग को देखेंगे और इस स्ट्रिंग का जो स्टार्टिंग यहाँ पर जो स्टार्टिंग में यानी कि जो first वाला एलिमेंट है वही क्या होगा, ए का first होगा। तो यहाँ पर हम ब्रैकेट में ई लिख देंगे। तो इस तरह से हम यहाँ पर ए का first first फाइंड आउट कर लेंगे। अब इसका first हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, देखिए इसको बोलते हैं हम एप्सिलॉन या फिर नल। और हमें यहाँ पर जो ए का first होगा इस सिचुएशन में वो हमेशा क्या होगा, एप्सिलॉन होगा। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, ए का first first फाइंड आउट कर लेंगे। तो वही चीज़ हमने यहाँ पर लिखी हुई है, first for a grammar symbol, यानी कि किसी भी ग्रामर सिंबल का जो first होगा वो क्या होगा, is the set of terminals, वो टर्मिनल्स का सेट होगा। तो यहाँ पर देख लीजिए हर सेट के अंदर जो होंगे वो टर्मिनल ही होंगे, A E epsilon. That begin the strings, जो स्ट्रिंग को बेगिन करता हूँ यानी कि स्ट्रिंग के बिल्कुल स्टार्टिंग में हो। तो यहाँ पर देखिए हमने ए ले लिया है क्योंकि ए यहाँ पर फर्स्टली first है, यहाँ पर ई हमने इसलिए लिया है क्योंकि ई यहाँ पर स्टार्टिंग में है और यहाँ पर हमने एप्सिलॉन ले लिया है। स्ट्रिंग्स डेरिवेबल फ्रॉम एक्स, और ये जो स्ट्रिंग डेराइव्ड हुई है वो एक्स से डेराइव्ड होगी, मतलब यहाँ पर ए से डेराइव्ड हुई है, यहाँ पर एस हो सकता है, बी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पर चलिए हम कुछ केस लेकर देखते हैं। हमने यहाँ पर में सभी केसेस ले कवर किए हैं जि, जिनके फॉर्म में हमें क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। देखिए यहाँ पर सिंपली क्या पूछ लिया है, A tends to A H, और इसका हमें first फाइंड आउट करना है। तो हमें इस सिचुएशन में क्या देखना है, लेफ्ट में देखना है, और लेफ्ट की जो स्ट्रिंग है उसके हमें स्टार्टिंग एलिमेंट को देखना है। अगर ये स्टार्टिंग एलिमेंट क्या होता है, एक टर्मिनल होता है, तो इसको हम एज it is लिख देंगे ब्रैकेट के अंदर, यानी कि ए का first यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर है। हमें सबसे पहले लेफ्ट में जो स्ट्रिंग दी हुई होती है उसका स्टार्टिंग एलिमेंट देखना होता है। अगर स्टार्टिंग एलिमेंट कोई टर्मिनल्स होते हैं, टर्मिनल्स क्या होते हैं वो हमने अभी देखा था, तो वही हमारा क्या होगा, इसका first होगा। अब यहाँ पर सेकंड केस यहाँ पर क्या दिया हुआ है, सेकंड केस है यहाँ पर ए टेंड्स टू एप्सिलॉन, इसको हम नल भी बोल सकते हैं। तो इस सिचुएशन में हमेशा क्या होगा, इसका जो ए का first होगा वो ये आ जाएगा नल। अब यहाँ पर देखिए हमने जो थर्ड वाला केस लिया है इसमें हमने क्या किया है, देखिए A tends to B H, यानी कि ए जो स्ट्रिंग डेराइव्ड कर रहा है वो बी एच है। अब हमें क्या करना है, इस ए का हमें first फाइंड आउट करना है। first फाइंड आउट करने के लिए हमें इस स्ट्रिंग का जो स्टार्टिंग एलिमेंट है उसको देखना होगा। लेकिन यहाँ पर तो स्टार्टिंग एलिमेंट क्या है, नॉन टर्मिनल है, यानी कि कैपिटल बी है। और हमने यहाँ पर डेफिनेशन में पढ़ा था कि जो first होगा वो सेट ऑफ टर्मिनल्स होगा, मतलब उस सेट के अंदर जो एलिमेंट्स होंगे वो हमेशा टर्मिनल होंगे। तो यहाँ पर हम ए का किस, किस तरह से first फाइंड आउट करेंगे उसको देखिए। हमने ए का यहाँ पर जो स्ट्रिंग देखी उसमें बी आता है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, बी का first देखेंगे कि बी का first क्या है। तो यहाँ पर देखिए बी का first क्या है, सी, और ये सी अगेन क्या है, नॉन टर्मिनल है। तो हम यहाँ से सी का first फाइंड आउट करेंगे, और सी का first क्या है यहाँ पर आईडी, और आईडी एक टर्मिनल है। तो यहाँ पर ए का जो first होगा वो आईडी ही होगा। तो यहाँ पर हम तब तक first फाइंड आउट करते जाएंगे जब तक कि हमें कोई नॉन टर्मिनल नहीं मिल जाता। और यहाँ पर देखिए हमने क्या किया, बी को देखा है, यहाँ पर बी के बाद ये क्या है, टर्मिनल है, तो इससे हमें कोई भी लेना देना नहीं है, सिर्फ हमें स्टार्टिंग एलिमेंट देखना है। अगर स्टार्टिंग एलिमेंट कोई टर्मिनल से है तो वही हमारा क्या होगा, first होगा। अदरवाइज अगर कोई नॉन टर्मिनल है तो हमें फिर उसका first फाइंड आउट करना है और उसके first को यहाँ पर पुट करना है, और ए का first वही होगा जो यहाँ पर हमने आईडी ली है। तो यहाँ पर चलिए हमें एक एग्जाम्पल लेकर इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने एक एग्जाम्पल लिया हुआ है और इसमें हमें क्या करना है, first फाइंड आउट करना है। तो देखिए यहाँ पर हम first किस तरह से फाइंड आउट करते हैं। यहाँ पर देखिए ई का first क्या होगा, हमें सिर्फ यहाँ पर जो लेफ्ट में स्ट्रिंग दी हुई है इसका स्टार्टिंग एलिमेंट देखना है, और इसका स्टार्टिंग एलिमेंट क्या है, टी, यानी कि ये नॉन टर्मिनल है। अगर यहाँ पर ये टर्मिनल होता तो ई का first एज it is यही होता, बट यहाँ पर टर्मिनल, टर्मिनल है तो टर्मिनल है तो इसका मतलब सॉरी नॉन टर्मिनल है, तो इसका भी हमें क्या करना है, first फाइंड आउट करना है। तो टी का first क्या होगा, यहाँ पर देखिए टी का first इसमें स्ट्रिंग में जो स्टार्टिंग एलिमेंट है वही क्या होगा, टी का first. तो यहाँ पर टी का first क्या है, एफ, और ये एफ अगेन क्या है, एक नॉन टर्मिनल है। तो हमें क्या करना है, एफ का भी first फाइंड आउट करना है, और एफ का first यहाँ पर देखिए एफ दो स्ट्रिंग जनरेट कर रहा है, एक तो ये वाला और एक ये और एक ये। तो यहाँ पर एफ का जो स्टार्टिंग, जो इस स्ट्रिंग का जो स्टार्टिंग एलिमेंट होगा वही एफ का क्या होगा, first होगा। तो इस स्ट्रिंग का जो स्टार्टिंग एलिमेंट है वो क्या है, ओपनिंग ब्रैकेट। तो यहाँ पर हम लिख देंगे ओपनिंग ब्रैकेट। और नेक्स्ट स्ट्रिंग क्या जनरेट कर रहा है, एफ आई डी। तो एफ का एक first क्या होगा, आई डी। तो यहाँ पर हम लिख देंगे आई डी। आई होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि हमने यहाँ पर opening bracket and I D यहाँ पर क्यों ली। अब हमें ए का first फाइंड आउट करना है। तो देखिए यहाँ पर ए जो है अगेन दो स्ट्रिंग जनरेट कर रहा है, plus T A and epsilon. तो ए का first क्या होगा, इस स्ट्रिंग का जो स्टार्टिंग एलिमेंट है उसको देखिए, स्टार्टिंग एलिमेंट क्या है, प्लस है। और प्लस एक टर्मिनल्स होता है, हमने आपसे बताया था कि जितने भी ऑपरेटर्स होते हैं या सिंबल्स होते हैं वो सब क्या होते हैं, टर्मिनल्स होते हैं। तो ए का first यहाँ पर क्या आ जाएगा, एज it is plus आ जाएगा क्योंकि ये टर्मिनल है। अब नेक्स्ट वाली स्ट्रिंग क्या जनरेट कर रहा है, ए एप्सिलॉन। और एप्सिलॉन जब भी किसी स्ट्रिंग में होता है वही उसका क्या होता है, first होता है। तो यहाँ पर हम इसका ले लेंगे एप्सिलॉन। तो ए का first क्या होगा, प्लस एंड एप्सिलॉन। अब हमें टी का first फाइंड आउट करना है। तो टी का first फाइंड आउट करने के लिए इस स्ट्रिंग को देखिए और इस स्ट्रिंग का जो स्टार्टिंग एलिमेंट है उसको देखिए। तो स्टार्टिंग एलिमेंट एक नॉन टर्मिनल है, अगर ये टर्मिनल होता तो यही हमारा क्या हो जाता है, टी का first. लेकिन यहाँ पर एक नॉन टर्मिनल है और नॉन टर्मिनल को हम कैसे पता लगाते हैं कि टर्मिनल है, है या नॉन टर्मिनल। तो यहाँ पर देखिए अपर केस में यानी कि कैपिटल एफ है और कैपिटल का मतलब होता है कि वो नॉन टर्मिनल है। तो यहाँ पर हमें एफ का क्या फाइंड आउट करना होगा, एफ का हमें first फाइंड आउट करना होगा। तो एफ का first क्या होगा, देखिए यहाँ पर दो स्ट्रिंग है, I D and ई ये वाला। तो इनका इस, इस स्ट्रिंग का जो स्टार्टिंग एलिमेंट है जो दैट इज ओपनिंग ब्रैकेट, तो यही क्या हो जाएगा, टी का first हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर दूसरी जो स्ट्रिंग जनरेट कर रहा है दैट इज आई डी और एफ का first आई डी हो जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या लेते हैं, आई डी ले लेंगे, यही क्या होगा, टी का first होगा। इसी तरह से यहाँ पर देखिए बी का first फाइंड आउट करने के लिए बी अगेन दो स्ट्रिंग जनरेट कर रहा है, एक है मल्टीप्लिकेशन एफ बी, एक है नल यानी कि एप्सिलॉन। तो इस स्ट्रिंग का जो स्टार्टिंग एलिमेंट है, स्टार्टिंग एलिमेंट क्या है, मल्टीप्लिकेशन। और मल्टीप्लिकेशन क्या होता है, हमने आपको बताया था ये टर्मिनल होता है। और जब भी हमें स्टार्टिंग एलिमेंट टर्मिनल मिल जाता है वही हमारा क्या होता है, first होता है। तो यहाँ पर आ जाएगा मल्टीप्लिकेशन। और सेकंड स्ट्रिंग यहाँ पर क्या है, नल है, तो यहाँ पर नल एज इट इज आ जाएगा और ये भी क्या होगा, बी का first हो जाएगा। अब यहाँ पर एफ का हम किस तरह से first फाइंड आउट करेंगे, देखिए एफ जो है दो स्ट्रिंग जनरेट कर रहा है, एक तो यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है आपको और एक ये आईडी। तो इस स्ट्रिंग का जो स्टार्टिंग एलिमेंट है उसको देखिए, स्टार्टिंग एलिमेंट क्या है यहाँ पर, ओपनिंग ब्रैकेट। तो यही यहाँ पर क्या हो जाएगा, एफ का first हो जाएगा। और सेकंड वाली जो यहाँ पर स्ट्रिंग है वो दैट इज है आईडी, और आईडी एक टर्मिनल होता है, तो इसको हम यहाँ पर एज इट इज लिख लेंगे।
तो ये हो जाएगा एफ का first. तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि एफ जो first होता है वो किस तरह से फाइंड आउट करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि फॉलो को किस तरह से फाइंड आउट करते हैं। अगर हम इसी वीडियो में फॉलो को भी कवर करेंगे तो ये वीडियो ज़्यादा ज़्यादा लेंथी हो जाएगा। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर अब तक ये वीडियो आपको हेल्पफुल लग रही है तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। Thanks for watching.